हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं exxaro tiles के बारे में। इस कंपनी का क्वार्टर टू एफ वाई ट्वेंटी थ्री का रिजल्ट आ चुका है सामने। तो कैसा रहा इस कंपनी का रिजल्ट और क्या इस कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं, इसी के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। exxaro tiles की बात करें तो इस कंपनी का स्टैंडअलोन रिजल्ट प्रेजेंटेड है। सारी अमाउंट से रिजल्ट्स के अंदर है वो यहाँ पर लैक्स के अंदर बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट्स को कंपेयर करेंगे, ये इस क्वार्टर का रिजल्ट या पिछले क्वार्टर का रिजल्ट या पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिलता है। कंपनी की यहाँ पर इनकम की बात करें तो revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर seven thousand three hundred five point zero two lakh rupees का इनकम देखने को मिलता है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी की इनकम बढ़ी है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले इनकम में गिरावट आती हुई नजर आ जाती है। बाकी इस कंपनी के यहाँ पर एक्सपेंस की बात करें तो कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल के अंदर पा-, आ, फ्यूल पावर कॉस्ट के अंदर वो सारी चीज़ों को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस यहाँ पर seven thousand one hundred seventeen point seventeen lakh rupees का कंपनी का टोटल एक्सपेंस देखने को मिलता है। जिस तरीके से इनकम बढ़ी है वैसे कंपनी के एक्सपेंस भी बढ़ते हुए नजर आ जाते हैं। बाकी इस कंपनी के यहाँ पर हम आप लोग देखने जाओ नेट प्रॉफिट के बारे में, टैक्स एंड एक्सपेंस आइटम काटने के बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट इस क्वार्टर के अंदर देखने को मिलता है one hundred thirty seven point one four crore sorry lakh rupees का कंपनी का टोटल नेट प्रॉफिट है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर बढ़ा है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के नेट प्रॉफिट में बहुत ही बड़ी गिरावट आई है। बाकी इस कंपनी के यहाँ पर से अर्निंग पर शेयर की बात करें तो अर्निंग पर शेयर यहाँ पर से zero point three one rupees का देखने को मिलता है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर बढ़ा है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले बहुत ही बड़ी गिरावट दिखा चुका है। अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं exxaro tiles इस कंपनी के शेयर में करना क्या चाहिए। तो देखो, कंपनी का शेयर रिसेंटली लिस्टेड कंपनी है। मैं आप लोगों को सजेस्ट तो नहीं करूंगा कि यार इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट करके चलो, क्योंकि यार ये इंडस्ट्री बहुत ही ज़्यादा स्लो मूविंग यहाँ पर इंडस्ट्री है और इस इंडस्ट्री के अंदर पैसा लगाना है तो यार आप लोगों को बता दो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा पैसा वापस निकालने में भी, ठीक है। मेरे को तो भाई यही लगता है, इसलिए आप लोगों को रिकमेंडेशन यही करता हूँ, आप लोग exxaro tiles के अंदर इन्वेस्टेड हो तो अभी यहाँ पर आप लोग अपना जो भी यहाँ पर प्रॉफिट मिल रहा है, लॉस मिल रहा है, तो लॉस यहाँ पर बुक करने की ज़रूरत नहीं है अभी के लिए। बाकी यार प्रॉफिट मिल रहा है तो प्रॉफिट को बुक करके कोई और कंपनी के अंदर लगा सकते हो, क्योंकि यार ये टाइल्स इंडस्ट्री टाइल्स इंडस्ट्री ही रहने वाली है। उसमें कोई यहाँ पर से, आ, आप लोग बोल सकते हो रॉकेट साइंस नहीं लगने वाला है, जिसकी वजह से कंपनी के शेयर में अचानक से मल्टी बैगर रिटर्न मिले, ठीक है। तो ये, ये था मेरा ओपिनियन यहाँ पर exxaro tiles को लेकर। बाकी आप लोग इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टेड हो तो यार इस कंपनी के अंदर प्रॉफिट बुक करने में ज़्यादा देरी मत करना, और इस कंपनी के अंदर बहुत ही ज़्यादा रिस्क है तो यार रिस्क को ध्यान में रखते हुए चलना, ठीक है। बाकी इस कंपनी के अंदर सौ रुपये पर एक बहुत ही अच्छा सपोर्ट देखने को मिलता है, तो ये लेवल्स पर कंपनी के शेयर में खरीदारी करके भी चल सकते हो। बिकवाली करना है तो यार एक सौ पचास रुपये का लेवल है और एक सौ सत्तर रुपये का लेवल है, ये लेवल्स के ऊपर बिकवाली करके चल सकते हो। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय लव, गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.